हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल coding India में। दोस्तों पिछले वीडियो में हमने क्या किया था, पिछले वीडियो में हमने यहाँ पर ब्लॉग का एप्लीकेशन क्रिएट किया था। उसके अंदर हमने जिंजा टेम्पलेट भी देखा था, जिंजा टेम्पलेट होते क्या हैं, ठीक है। तो और आज की इस वीडियो में हम क्या करेंगे, आज की इस वीडियो में हम अपने मॉडल के ऊपर काम करेंगे। तो मैं थोड़ा इसको छोटा कर लेता हूँ या इसी को यहाँ से मैं हटा लेता हूँ। तो जितने भी मेरे पास फाइल हैं मैं राइट क्लिक करके सबको यहाँ पर क्लोज कर दूंगा, ठीक है। एंड अब मैं ब्लॉग में आऊँगा, ब्लॉग का जो मेरे पास एप्लीकेशन, बाकी जितने भी मेरे पास एप्लीकेशन है उसको सबको क्लोज कर देता हूँ। ब्लॉग के अंदर models डॉट पी वाई के अंदर आएंगे एंड इसको यहाँ से हम हटा लेते हैं, ठीक है। वो कमेंट था। अब मॉडल होता क्या है, मेन बात। तो जैसे हमने फाइल स्ट्रक्चर में देखा था कि मॉडल क्या होता है, ये क्या करता है, ये बैकएंड को फ्रंट एंड के साथ हेल्प करता है, ये टेबल क्रिएट करता है हमारे बैकएंड में ऑटोमेटिकली। यहाँ पर हम कंटेंट देते हैं और वो उसको without respect which database we are using, ये क्या करता है, एक हमें कॉमन टेम्पलेट देता है, टेम्पलेट कह सकते हैं इसको, एक प्लेटफॉर्म देता है, एक सोर्स देता है जिसमें हम हमें हमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं होती कि हम कौन सा डाटाबेस यूज़ कर रहे हैं, माई सीक्वल कर रहे हैं, पोस्टग्रेस सीक्वल कर रहे हैं, सीक्वल लाइट कर रहे हैं, जो इसका बाय डिफ़ॉल्ट है। हमें क्या करना है, हमें जस्ट आके यहाँ पर उसका टेम्पलेट देना है, उसको कॉल कराना है, बने बने फंक्शंस होते हैं उसको कॉल कराना है, वो ऑटोमेटिकली उसको वहाँ पर जाके माइग्रेट कर देगा। तो करके देख लेते हैं हम। सबसे पहले बोलने से तो समझ आएगा नहीं, तो हम करके देखते हैं। तो इसमें आता है क्लास का कॉन्सेप्ट। क्लास, हमने कौन सा मॉडल क्रिएट करना है, हमने क्रिएट करना है ब्लॉक्स नाम का। ओके, ब्लॉक्स नाम का क्रिएट करना है और इसके अंदर हम देंगे models डॉट मॉडल। कि ये जो यहाँ पर इसने मॉडल कॉल किया ना, उस मॉडल का अंदर एक और मॉडल की फाइल पड़ी है, उसको कॉल कर दो, ठीक है, उस फंक्शन को कॉल कर दो। अब मेरे को ब्लॉग में चाहिए क्या क्या, तो एक तो चाहिए कि मेरे को ब्लॉग का नेम चाहिए, तो ब्लॉग का नेम, ब्लॉग का नेम जैसे अगर हम माई सीक्वल में बात करें तो माई सीक्वल में हम क्या करते हैं, हम लिखते हैं नेम वेरकैर टू, फिर उसके बाद उसका कितना कंटेंट, कितना उसका लेंथ होगा वो हम देते हैं, है ना। तो वैसे ही है, इसमें हमने कॉल करना है models डॉट करेक्टर फील्ड है ना, उसमें हम वेरकैर यूज़ करते हैं, इसमें हमारे पास है करेक्टर फील्ड और उसमें हम स्पेसिफाई करते हैं कि कितनी लेंथ का होना चाहिए। तो इसमें भी हम स्पेसिफाई करेंगे कितने लेंथ का होना चाहिए। तो इसके अंदर होता है मैक्स, मैक्स लेंथ, कैर फील्ड के अंदर मैक्स लेंथ, और मेरे को ब्लॉग का जो नेम चाहिए कितने करेक्टर का चाहिए, मेरे को चाहिए मान लो हंड्रेड, ठीक है, हंड्रेड करेक्टर, करेक्टर का चाहिए। अब ब्लॉग के अंदर आता है कॉन्टेक्स्ट, टेक्स्ट एरिया, तो चलो टेक्स्ट एरिया भी देते हैं, कंटेंट देते हैं, content equals to models dot text field, है ना। तो टेक्स्ट फील्ड। अभी हम क्या करते हैं, सिर्फ इतने में ही स्टिक रहते हैं, बाकी हमें जब आगे जिस जिस की रिक्वायरमेंट होगी वही हम यहाँ पर कॉल करते रहेंगे। मैंने यहाँ पर अपना कोई भी पिछला प्रोजेक्ट नहीं यूज़ किया है, जैसे मैंने आपको दिखाया था कि हम coding india की वेबसाइट को देखकर हम कॉल कर रहे हैं, बट नहीं, ऑन द स्पॉट मैं यहाँ पर आपको के लिए कॉल करूँगा। ऑन द स्पॉट मेरे को जो रिक्वायरमेंट होगी हम वो करते जाएंगे। क्या पता मेरी coding india की वेबसाइट से अच्छी अच्छी वेबसाइट बन जाएगी। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर एक होता है, चलिए मैं आपको बाद में दिखाता हूँ, पहले इतना मैं करके दिखाता हूँ आपको। तो हमने ब्लॉग बना लिया। अब यहाँ पर जो एडमिन है ना, इसके अंदर मैंने बताएं, हम बताएंगे कि हाँ जी जो मेरा ब्लॉग के अंदर इंपोर्ट कर लो, जो मेरे पास ब्लॉग के अंदर मैंने बनाया है ब्लॉग, ब्लॉग डॉट models के अंदर जो मैंने ब्लॉग बनाया है, ब्लॉग्स बनाया है, उसको यहाँ पर कॉल कर लो। एंड क्या करो, एडमिन जो यहाँ पर एडमिन कॉल किया है डॉट साइट कि एडमिन के साइट के अंदर रजिस्टर कर दो। क्या रजिस्टर कर दो, मेरे ब्लॉग्स को। तो ब्लॉग्स को रजिस्टर कर दो, ठीक है। अब रजिस्टर करवा लिया है हमने, यहाँ पर क्रिएट भी करवा लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर सबसे पहले अपने सर्वर को रोकेंगे एंड अब हम यहाँ पर एक कमांड रन करेंगे। वो क्या होगा कि जो मैंने यहाँ पर बनाया है ना, इसको एडमिन को बता दो कि हाँ जी हमने यहाँ पर ये क्रिएट किया है, ब्लॉग में हमने ये टेबल क्रिएट किया है, ठीक है। Python manage dot P Y make migrations, तो इसका हम लेंथ बढ़ा लेते हैं थोड़ा।
मेक माइग्रेशंस, आप यहाँ पर देख सकते हैं उसका नेम लिखा है मेक माइग्रेशंस। एंटर करते हैं तो अब ये क्या करेगा, ये माइग्रेट माइग्रेशन करे बतलाएगा कि हाँ जी क्रिएट मॉडल ब्लॉग्स, कि एक मॉडल बना है ब्लॉग्स के नाम का, ठीक है। हमने माइग्रेशन कर लिया, अब हम क्या करेंगे, python manage dot P Y migrate, कि अब हम बतलाएंगे कि हाँ जी ये जो हमारा ब्लॉग बना है उसको डाटाबेस के ऊपर चढ़ा दो। तो उसने क्या कर दिया, देखो अप्लाइंग ब्लॉग 0.0.1 इनिशियल ओके, कि हमारा जो माइग्रेशन था वो डाटाबेस में एक्सेप्ट हो चुका है। तो जब अब अगर हम ये माइग्रेशंस के अंदर आए तो देखिए यहाँ पर zero point zero triple zero one initial dot P Y जो यहाँ पर इसने बताया था कि उसके ऊपर ये जाके माइग्रेट हो चुका है। एंड अब हम करते हैं क्या, हम यहाँ पर आते हैं, रिफ्रेश करते हैं इसको, तो यहाँ पर ये रन हो जाना चाहिए, बट यहाँ पर सी एल एस करते हैं क्लियर स्क्रीन एंड फिर करेंगे python manage dot P Y run server. जब तक सर्वर नहीं चल रहा हमारा हमारा कोई भी काम यहाँ पर रन नहीं होगा, ना हमारी फाइल लो, लोड होगा, ना ही हमारा एडमिन पैनल लोड होगा। तो सर्वर चल पड़ा है एंड अब हम इसको रिफ्रेश करते हैं। तो अब देखिए दोस्तों, इसने यहाँ पर ब्लॉग्स नाम का बना दिया है। ब्लॉग है ये है जो हमारे एप्लीकेशन का नेम है एंड ये ब्लॉग है जो उसका मॉडल है। अब ये यहाँ पर डबल एस क्यों आया है, डबल एस यहाँ पर यू इसलिए आया है, हमने यहाँ पर ब्लॉग्स दिया था ना, तो ये क्या करता है, ये ऑटोमेटिकली उसके पीछे एक एस कंकैटिनेट कर लेता है, उसके पीछे एक एस लगा देता है। तो अब हम यहाँ पर ब्लॉग्स में आके देखते हैं तो यहाँ पर हमारे पास ज़ीरो ब्लॉग्स है। हम ऐड ब्लॉक के ऊपर करते हैं क्लिक एंड मैं ब्लॉक करता हूँ Python this is Python code, okay, and save करते हैं। सेव किया तो दोस्तों देखिए यहाँ पर आया ब्लॉक्स ऑब्जेक्ट वन। अगर मैं जाकर यहाँ पर एक और क्रिएट करूँ तो क्या आएगा, ब्लॉक्स ऑब्जेक्ट टू, ब्लॉक्स सॉरी यहाँ पर हम लिखते हैं Django and Django tutorial, save.
तो यहाँ पर अब आ रहा है ब्लॉक्स ऑब्जेक्ट टू। अरे यार बड़ा हेडेक का काम है ये। अगर मेरे पास मान लो हंड्रेड ब्लॉक्स होंगे, हंड्रेड मैंने ब्लॉक बना लिए, तो यहाँ पर लेके आएगा ब्लॉक ऑब्जेक्ट हंड्रेड, तो मैं किस किस को हैंडल करता रहूँगा, किसको देख रहा देखता रहूँगा, बहुत ही हेडेक वाला काम हो जाएगा ये। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, उसके लिए हम यहाँ पर आएंगे एंड हमारे पास एक फंक्शन होता है S T R object, S T R का, एंड इसके अंदर हम पास करेंगे सेल्फ एंड रिटर्न करा देंगे, सॉरी सेल्फ, एंड हम रिटर्न कराएंगे रिटर्न सेल्फ डॉट नेम। अब ये नेम क्या है, जो हमने ये ब्लॉक का नेम दिया ना, कि उसका नेम यहाँ पर कॉल कर दो। कंट्रोल ऐसे सेव करेंगे एंड आकर यहाँ पर हम रिफ्रेश करेंगे तो अब देखना ये उसका नेम भी देगा। ठीक है दोस्तों, तो हमारे पास और भी ऑप्शंस होती हैं। यहाँ पर हम इसका आईडी शो करवा सकते हैं, यहाँ पर उसका कंटेंट शो करवा सकते हैं, तो वो हम आगे चलकर देखेंगे जब हम उस पर काम करेंगे। ठीक है, यहाँ पर हमने नेम कॉल करवा लिया एंड अगर मैं यहाँ पर चलिए आपको कंटेंट भी मैं दिखा देता हूँ। कंटेंट रिफ्रेश करेंगे तो ये, तो देखिए उसने इसका कंटेंट पिकअप कर लिया है। तो मेरे को कंटेंट वाइज नहीं, मेरे को नेम वाइज चाहिए, तो रिफ्रेश करते हैं एंड ये नेम वाइज मिल जाएगा। रीलोडिंग, ओके, जब तक ये रीलोड नहीं हो रहा तब तक ये तो रन होगा नहीं, तो इसको अब वो रीलोड हो चुका था एंड अब आकर इसको रन करते हैं तो ये आ चुका है यहाँ पर। तो दोस्तों अगले वीडियो में हम देखेंगे क्वेरी, कि मान लो जो हमने यहाँ पर django python क्रिएट किया है इसको तो कॉल भी तो कराना अपने फ्रंट एंड में। इसकी डिज़ाइनिंग हम बाद में करेंगे, पहले हम यहाँ पर सीख लें कि इसको कॉल कैसे करवाना है। ठीक है, तो डिज़ाइनिंग बाद में करेंगे, पहले हम इसको कॉल कराना हम सीखेंगे। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं जब हम देखेंगे इसके ऊपर क्वेरी कैसे लगाना है, उसको कैसे कॉल करना है। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।